दोस्तों नमस्कार आज हम रिपेर करेंगे प्रेश्टीज का इंडेक्शन जो 900 बाट का है और इसका मोडल नम्मर भी हम आपको बता दे रहे हैं तो यहाँ आप मोडल नम्मर देख सकते हैं इसका मोडल नम्मर है और यहाँ लखा भी है 900 बाट कि रोस्तों इसमें दिक्कत यह है कि हम यहाँ पर फिलक लगा रहे हैं पावर बूट में तो यहाँ पर कोई भी यहाँ पर कोई भी स्क्रीन डिस्क लें नहीं आ रहा है ना यह चालू हो रहा है इसको खुल लेते हैं और हम इसकी टेस्टेंग करेंगे तो दोस्तों हमने इसकी स्कूरूप खुल लिए हैं और इसकी कॉइल भी हम खुल देंगे ताकि हम इसमें काम कर सकें कि दोस्तों हमने इसके तीनों स्कूल लिए हैं और इसके हम यह पिन भी निकाल लेते हैं सेंसर वाले इसमें दों सेंसर लगे हो जिए हैं और यहां पर हम प्लेट के स्कूल भी खूल लेते हैं तो यह हमने इसके स्कूल लिए हैं और इसको हम पलट लेते हैं यह पंके का पिन भी हमने नकाल दिया है अब हम इसका प्लक पावर बूड में लगाएंगे लेकर सीरेज बूड में लगाकर यह आप रिपेर करें और यहां पर हम इसका बॉल्टेज चेक करेंगे तो मैंने मेल्टी मीटर को कर लिया है और सबसे पहले हम इसकी जो मेल लीड है यहां पर यह दोने पर लगे हुए हैं लेकन दोस्तों यह द्यान रखें इसमें इंडेक्शन कोई भी कोई सावी हो फूरी प्लेट में करेंट आता है तो उसका द्यान लखें तो यहां पर हम लीड आई है जो उसके बॉल्टेज हम चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं 245 बॉल्ट यहां पर शो कर रही है तो इसकी लीड एक्रम सही है और इसमें तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यह फाइब बॉल्ट है और यहां पर ग्रावल्ट दी आंठ तो यहां पर हम बॉल्टेज चेक करते हैं तो दोस्तों अब हम लडो मिल्टी मीटर से इसका फाइब बॉल्ट चेक कर लेते हैं तो यह इसका माइनस है और फाय बॉल्ट पिलस है तो यहां आप देख सकते हैं इसमें कोई भी बॉल्ट नहीं आ रहा है और जो फैन वाल अपन है इस पर इस पर भी हम चेक कर लेते हैं इस पर कोई बॉल्ट आ रहा है या नहीं तो जो फैन वाल अपन रहता आते हैं तो यहां पर देख सकते हैं सिर्फ दो बोल्ट शू कर रहा है तो इसमें अठारा बोल्ट जब तक नहीं बनेगे तब तक इसमें फाइब भूल्ट भी नहीं नहीं बनेगा तो दोस्तों यहां पर हम यह क्यापिशिटर लगा हुगा है जो यह साड़े चार सो बोल्ट का इस पर वोल्ट हम चेक कर लेते हैं इस पर डीसी बोल्ट आते हैं तीन सो के सम्थिंग तो यहां पर हम यहां पर भी आना चाहिए यहां पर भी आ रहा है आप देख सकते हैं लेकन दोस्तों बोल्ट ना बनने का कारण यह है चीज की जो यह वाली आइसी है आप देख सकते हैं इसका नम्मर भी आप देख पा रहे हैं वे कैमरे में यह आइसी खराब है और यह यहां पर मिल नहीं नहीं है जिसको नकालते हैं हम पहले और यहां पर हम यह वाला पावर मोडूल लगाएंगे ऐसी वीडियो आप यूटॉब पर पहली बार देख रहे होंगे कि इसमें इंडेक्शन में भी यह मोडूल चला सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम उस आइसी को डिसोल्ड करते हैं तो दोस्तों हमने डिसोल्ड कर लिए आइसी को और इसको अब हम निकाल लेते हैं इसको हम बाहर निकाल लेते हैं तो यह आईसी मेंने निकाल ली है तो नमबर में आपको इसका बताई चुका हूं पहले इसका नमबर है और अब हम यहाँ पर पावर मोडूल लगाते हैं तो यहाँ पर हम यह सबी साप कर देते हैं एक दूसरे से इसके प्रेंट सोट ना हो नहीं तो मोडूल खराब हो सकता है तो यह हमने साप कर दी एकदम और अब यह पावर मोडूल लगाते हैं जो हम टीवियों में लगाया करते हैं कि एलसीडी बगेरा हमें और सी आड़ी टीवे में भी यह लगाता हूं मैं तो मेरे दिमाग में आया कि इससे भी काम इसका बन सकता है तो हमको यह केपेशिटर लगा हुगा है कि यह वाला साड़े 400 वूल्ट वाला इस पर माइनस में हमको यह मतलब बाहर लगाना है और प्लस में रेड़ गिरीन वाला तो यहां पर हम बाहर लगा लेते हैं यह इस तरफ है इसका जो यह माइनस है आप देख सकते हैं यह माइनस है यहां पर लगा देते हैं और दूसरा जो गिरीन वायर है वह हम यहां प्लस पर लगा देते हैं और तीसरा जो रेड़ वायर है वह हम यहां पर लगाएंगे जहां आई सी के चारों लेक एक साथ सोट होते हैं आप देख सकते हैं यहां पर पूरे चारों के चा तो आप यहां पर लगा सकते हैं या पर यही पेरिंट यहां पर गया हुगा है तो यहां कहीं भी आप लगा सकते हैं एड़ वायर तो यह वनने लगा दिया है दोस्तों यहां पर तो दोस्तो अब हम इसका पिलक फिर से पावर बूट में लगाएंगे और इसका अठारा बूल्ट चेक करेंगे तो यहां पर हम अठारा बूल्ट लगा दिया तो आप इसकी बीब भी सुन पाएंगे यह चालू हो चुका है हुआ और इसका बॉल्ट है जो हम चेक लिक लेते हैं एठार तो यहां पर हम अठारा बूल्ट इसके चेक कर लेते हैं यहां पर मैंने माल्टी वीटपन लगा लिए और अब हम यहां से यहां पर आप देख सकते हैं डिस्पिले भी चालू हो चुकी है और इसे हम और करते हैं यह और यहां से इसको दबाते हैं बटन तो आप देख सकते हैं यहां पर 15 वोल्ट आ रहा है तो हम सपलाई से इसको बढ़ा भी सकते हैं पूड़ा हम इसका बॉल्टेज बढ़ा देते हैं यहां से इसमें एक रिजस्ट करने के लिए प्रिशट दिया हुआ है तो हम फिर से चेक कर लेते हैं कि यहां पर बॉल्टेज बड़ा है नहीं है यह मैंने फिर से लगा लिए पिन आप देख सकते हैं सत्तरा बॉल्ट हो गया है तो इसमें बरता रखेंगे तो रेगुलर चालू रहेगा लेकर रहा है कापी है कि साड़े सकतरा बॉल्ट हो रहा है और अब हम इसके पिटेंग करते हैं और देखते हैं मतलब बरतन को गरम करता आया नहीं तो इसको हम सीधा कर लेते हैं और इसको हम कहीं भी सिप्ट करेंगे जो यह पावर मोडूल लगा है इस तरीके आप लगा सकते हो हो कि दोस्तो हमने पावर मोडूल यहां पर लगा दिया है और अब हम एक ऊैल है जो इसको लगा देते हैं इसके तोड़े हम यहां पर कस्त देते हैं इसको रूप की मदद से तो दोस्तों अब हम इसका पिलग डारेक्ट में लगाएंगे तो यह चालू हो चुका है और यह राह चद्दर जो हम इस पर गरम करके देखेंगे तो इसको ओन कर लेते हैं और यहां पर आपको फेन भी चला के दिखाएंगे तो आप देख सकते हैं चालू हो गया है और अब हम यह चादर है जो लोहे का गरम करके दिखाएंगे आपको देखा सकते हैं पानी डालेंगे इस पर देखिए बहुत ज्यादा गरम उला है क्योंकि यह पतला चद्दर है तो इस तरीके से आप पावर मोड लगा करके जो इंडेक्शन है जो जिसकी आईसी नहीं मेर रही है तो आप इस तरीके से रेपेयर कर सकते हैं और यह काफी सक्सेस्पॉल मतलब यह पावर मोड उगल काफी सक्सेस्पॉल है इसमें मैं कई बार लगा चुपा हूँ तो आप लोग भी इससे लाब ले सकेंगे तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करा शेयर करें चैनल को अगर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब साथ ही बेल नोटिफिकेशन को गोल पर सेट करें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके दोस्तों मिलते अगले वीडिया तब तक लिए नमस्कार जैन